नमस्कार सभी को, मेरा नाम डायमंड गुप्ता है और अ, मैं और विनय भंडारी सर आपके लिए इस हफ्ते का पॉडकास्ट वीडियो लेके आ रहे हैं। थोड़ा लेट हो गया, लास्ट वीक थोड़ा विनय सर भी बिजी थे, डायमंड सर भी थोड़ा बिजी थे, जिसकी वजह से हम दोनों को ही थोड़ा बहुत डिलेज हो गए और जिसकी वजह से लास्ट वीक एक पॉडकास्ट वीडियो नहीं आ पाया। आज का पॉडकास्ट वीडियो रहेगा जो Bull Run है, किस तरह से मार्केट काम करता है Bull Run में और किस तरह की साइकोलॉजी रखनी पड़ती है। जैसे कि हम लोग देख रहे हैं कि डेली नया हाई टूट जा रहा है, है ना, पिछले कुछ हफ्तों में, तो वो चीज़ को कैसे समझना है। और जो आज का हम लोग छब्बीस बारह को ये छब्बीस दिसंबर को इस चीज़ को रिकॉर्ड कर रहे हैं, मोस्ट प्रोबेबली आप लोगों को साल के अंत अंत में ये वीडियो मिलेगा। <clears throat> तो जैसे ही आपको ये वीडियो मिलेगा तब आप, आपके पास शायद, अ, एक्सेस रहेगा और आप तब मार्केट को ऑल टाइम हाई पे और वापस देख सकते हैं, चांसेस है, जो कि हम लोग आज के एनालिसिस में भी शेयर करेंगे। फिलहाल के लिए मैं विनय भंडारी सर को ओवर करूंगा कि भंडारी सर बताए सबसे पहले तो Bull Run क्या होता है, किस तरीके से वो काम करता है और वो सारी चीजें आपको एक्सप्लेन करे, है ना। Over to Bhandari sir.
देखिए, सबसे पहले तो हमें ये समझना है कि Bull Run क्या होता है और बियर फेज क्या होता है। Bull Run मतलब जैसे कि हम नाम से ही समझ रहे हैं कि बाजार तेज बाजार, जब बाजार एक अच्छी खासे मूवमेंट बनाता है तो कितने टाइम तक बना सकता है, तो पुराना डेटा देख के हम एनालाइज करेंगे। और बियर मार्केट जो होता है वो कितनी फेस में रहता है, कितना नीचे आ सकता है बाजार, कहाँ तक हम समझते हैं कि बियर मार्केट स्टार्ट हो गया, कैसे हमें एनालाइज करना चाहिए, कैसे हम Bull Run को एनालाइज करते हैं और Bull Run आने के बाद कितनी रैली हमें मिलती है देखने के लिए, इसे भी समझेंगे। सही, तो मैं सबसे पहले चार्ट शेयर करूंगा आप लोगों के साथ में। ये देखिए, ये है हमारा निफ्टी का चार्ट और ये चार्ट जो मैंने लगाया है वीकली टाइम फ्रेम में लगाया है। इसे अगर आप देखेंगे वीकली टाइम फ्रेम में ये मैंने लगा रखा है। ये सामने येलो वाली एक लाइन दिख रही होगी आपको, मैं इस लाइन को थोड़ा सा चेंज कर लेता हूँ, इसका कलर थोड़ा डार्क कर लेते हैं जिससे समझने में आपको थोड़ा इजी रहे। सही है, मैं इसे ब्लू कर लेता हूँ। सही, ये मैंने ब्लू कर लिया। ये जो ब्लू वाली लाइन है ये क्या है, 52 moving average line, simple moving average की लाइन है। आप ईएमए भी लगा सकते हैं और एसएमए भी लगा सकते हैं, सिंपल मूविंग एवरेज भी लगा सकते हैं और ईएमए भी लगा सकते हैं, दोनों में से कुछ भी आप लगा सकते हैं। अब इसमें हमने समझना क्या है, देखो ये 10% का फॉल है, इसे मैं थोड़ा सा हटा लेता हूँ, इसकी हमें जरूरत नहीं है। ये देखो, मैं पीछे जाता हूँ, मैं यहाँ से स्टार्ट नहीं करूंगा अभी करंट से, मैं पीछे जाता हूँ सन 2000 से। जैसे 2000 में, जैसा आप लोग जानते हैं 2000 के आसपास से मैं बाजार में हूँ, तो मैं सीधे डायरेक्ट 2000 में चले जाता हूँ। ये देखिए, देखिए यहाँ हम देख रहे हैं एक बाजार ने एक अच्छा खासा मूवमेंट बनाया 98 से लेकर 2000 तक बहुत बड़ी रैली थी बाजार में, 98 से लेकर 2000 तक बहुत बड़ी रैली थी। कैसे देखो, हमारा जो बाजार था दो साल में ही डबल से भी ज्यादा हो गया था, डबल से भी ज्यादा मतलब 100% से ज्यादा रिटर्न दे दिया था 98 से 2000 तक बाजार ने। यहाँ देखो 800 के आसपास हमारा निफ्टी चलता था 98 में, और ये कितना हो गया था 1800। 800 वाला निफ्टी हमारा 1800 हो गया था कितने, दो साल के अंदर। तो हमें एक चीज और समझ में आएगी, आगे भी आपको समझ में आएगी। देखो Bull Run का जो फेस होता है ना वो साल से डेढ़ साल दो साल तक रहता है। बाजार जब नीचे गिरता है तो उसके बाद हमें जो रैली देखने के लिए मिलती है, एक अच्छी रैली जिसे हम बोलेंगे, वो हमें डेढ़ दो साल तक देखने के लिए मिलती है। एक अठारह महीने से चौबीस महीने हम समझ सकते हैं कि एक अच्छी रैली हमें बाजार में देखने के लिए मिलती है। उसके बाद बाजार में एक डाउनफॉल आता है। जो मैंने जो एनालाइज करा है वो आपके सामने भी डेटा पूरा आपके सामने चलेगा, आपको भी चीजें समझ में आएंगी यहाँ पर कि क्या हो रहा है। ये देखो यहाँ बाजार ने एक अच्छा मूवमेंट लिया 98 से 2000 तक। 2000 के बाद बाजार में एक अच्छा करेक्शन देखने के लिए हमें मिला है। ये देखो यहाँ पर ये करेक्शन को हम कैसे एनालाइज करते हैं। देखो हमारा जो बाजार था यहाँ 98 से 2000 तक, ये अच्छा ये जो चार्ट मैंने लगाया है वीकली चार्ट लगाया, मतलब एक जो कैंडल है ये एक हफ्ते का कैंडल है, इसे समझना, एक कैंडल जो है एक हफ्ते का कैंडल है। और यहाँ हमने कैसे एनालाइज करते हैं कि भाई हमारा जो मार्केट है, हमारा जो इंडेक्स है वो हमारा 52 SMA या 52 EMA दोनों में से कुछ भी लगा सकते हो। ये 52 क्यों लिया है मैंने, इसे भी समझिए। 52 मैंने लिया है इसलिए कि हमारे एक साल में 52 वीक्स होते हैं, एक साल के अंदर हमारे 52 वीक्स होते हैं। इसे आप 52 भी ले सकते हो, 50 भी ले सकते हो, 50 के आसपास ले सकते हो। इसे तो मैंने बिल्कुल एक्यूरेट 52 वीक्स लिए। अब यहां हम ऊपर निकले तो देखो ये कंटिन्यू बाजार ऊपर गया और यहाँ गया हमारा कब, फरवरी 2000 में 1800 के आसपास हो गया था निफ्टी। और आप यहां पर देखेंगे SMA और हमारे बीच के जो बीच की जो दूरी है वो काफी बढ़ गई है। यहां आप देखेंगे SMA और हमारे जहां पर बाजार चल रहा है उसके बीच की दूरी काफी बढ़ गई है, सही है, काफी तेज हुआ बाजार। और जब तेज होता है बाजार तो कोई ना कोई खबर ऐसी आती है जिसके कारण से बाजार के गिरने के कारण बनते हैं। जहां पर क्यों बनने, बनते हैं कारण, क्योंकि बहुत सारे लोग जो नए लोग जो रहते हैं ना वो ये, ये रैली को देख के चढ़ते हैं बाजार में कि भाई बाजार अच्छा खासा मूवमेंट ले रहा है तो सब लोग एंट्री करने की कोशिश करते हैं कि भाई मैं कैसे पीछे रह गया, मुझे भी तो खरीदना है कुछ ना कुछ, तो वो भी एंट्री करते हैं। तो यहाँ वहीं पर बाजार फंसता है रिटेलरों को। जब रिटेलर्स की बड़ी एंट्री होने लगती है बाजार में, जब बाजार ऐसा लगता है सबको कि भाई अब तो सब कुछ अच्छा है, अब सब कुछ अच्छा है तभी बाजार नीचे गिरता है। अब यहाँ देखो ये अच्छा मूवमेंट लिया और उसके बाद हमें एक फॉल देखने के लिए मिला। फॉल हम समझते हैं कम से कम 15 से 20% के फॉल को हम बोलेंगे बियर मार्केट। 15 से 20% या उससे ज्यादा भी होता है, कभी-कभी 30, 35, 50, 60, 65% भी हुआ है। तो ये जो बड़े फॉल जो होते हैं इसे हम बियर मार्केट समझते हैं। तो यहाँ हमने देखा वीकली चार्ट है, एक अच्छा मूवमेंट हमें देखने के लिए मिल रहा है। और उसके बाद 2000 में ही हमने बाजार देखा कि 2 से 3 महीने के अंदर ही बाजार हमें हमारा करेक्शन बना और तैंतीस परसेंट, थर्टी थ्री परसेंट का करेक्शन हमें यहाँ देखने के लिए मिल रहा है बाजार में। कितना करेक्शन? 33% का करेक्शन। उसके बाद फिर थोड़ी सी तेजी दिखाने की कोशिश करी, लेकिन कुछ नहीं हुआ बाजार यहाँ पर। अच्छा, यहाँ पर ये जो था ना, ये 2000 में बाजार में करेक्शन का एक कारण और था कि बहुत सारे लोगों को लग रहा था कि भाई अब जो कंप्यूटर जो चल रहा है हमारा 96, 1997, 1998, 2000 बबल जिसे बोलते हैं वो था उस समय कि 2000 को कैसे डिनोमिनेट करेगा हमारा, सारे इंजीनियर्स फेल हो जाएंगे, सब कुछ फेल हो जाएगा, वैसा भी कुछ सिनेरियो बना हुआ था। तो उस चक्कर में भी बहुत सारे आईटी स्टॉक्स नीचे गिरे थे 2000 में। सन 2000 में आईटी स्टॉक्स की बहुत पिटाई हुई थी। जो शेयर 2400, 2400, 2500, 2500 चल रहे थे वो तीन तीन चार चार पांच पांच दस दस रुपए आ गए थे, ऐसा भी हुआ था। सही है। तो यहाँ हम देख रहे हैं एक अच्छा खासा करेक्शन देखने के लिए मिला। फिर बाजार एक डाउन ट्रेंड में हमें देखने के लिए मिल रहा है कंटिन्यू। देखो ये अगर देखोगे यहाँ पर तो ये कंटिन्यू यहाँ पे नीचे गिरने के बाद एक डाउन ट्रेंड में रहा है। कब तक? 2001 तक। अगर मैं इसे थोड़ा यहां तक लेता हूं तो आप परसेंटेज टर्म में देखो कि कितना 50% के आसपास हमें देखने के लिए मिल रहा है। हाई से 50% तक हमें देखने के लिए मिल रहा है। कितने? 84 बार्स। 84 बार्स मतलब 84 डिवाइडेड बाय 7 कर लेना है। 84 मल्टीप्लाई बाय 7 करेंगे तो नंबर ऑफ डेज हमारे सामने आ जाएंगे कि कितने दिन बाजार हमारा डाउन साइड में रहा है। तो यहां देखो 50% का करेक्शन देखने के लिए मिला। फिर बाजार ने एक कोशिश करी अपसाइड जाने की, कितना गया यहां से 800 से एट ट्वेल्व हंड्रेड के आसपास गया। लेकिन ये बाजार में तेजी नहीं बोलेंगे इसे, ये मूवमेंट बाजार तेज कब बनेगा? जब इस हाई को निकालेगा तब हम मानेंगे कि हाँ अब नए फेज में गया बाजार। यहां से हम ये समझेंगे नए फेज में गया। तो ये जो टाइम रहता है जब बाजार में करेक्शन बनता है 35, 40, 50% का, तो ये इन्वेस्टर्स लोगों के लिए टाइम रहता है। बहुत सारे लोग डर के यहाँ से पैसा निकालते हैं कि भाई बाजार नीचे गिर गया, 30% नीचे गिर गया, 40% नीचे गिर गया। देखो पिछले 20-25 साल से तो हम देखते आ रहे हैं कि नीचे गिरने के बाद रिकवरी लेता ही है। इंडिया का बाजार तो खासतौर से मैंने देखा है नीचे गिरने के बाद रिकवरी लेता ही लेता है। तो यहाँ भी हम देख रहे हैं गिरा, रिकवरी ली, फिर थोड़ा सा नीचे आया और फिर एक अच्छी रिकवरी ली। ये जो हाई लगा था यहाँ पर फरवरी में 1822 के आसपास का निफ्टी में, ये हाई इसने यहाँ निकाला।
कब निकाला? 2004 में। और 2004 में ही फिर करेक्शन बना बाजार में, अच्छा करेक्शन 35% का करेक्शन। देखो ये आप देखोगे 2004 का करेक्शन है, जनवरी 2004 से लेकर मई, पाँच महीना, पाँच महीने हमारा बाजार एक डाउन ट्रेंड में रहा था उस समय 2004 में, और एक अच्छा करेक्शन 35% का करेक्शन। और यहाँ आप देख रहे हो कि ये बार बार क्या कर रहा है, 52 SMA या 52 EMA भी समझ सकते हो, EMA भी डाल सकते हो आप इसे। तो 52 SMA को के नीचे लेके आ रहे हैं या उसे टच कर रहा है बाजार बार बार। यहाँ भी देखो, यहाँ नीचे गिरा, यहाँ पर SMA पे, यहाँ से देखो आपको इन्वेस्टमेंट कब शुरू करना रहता है, ये चीज भी ध्यान रखनी है कि भाई हम खरीदना कब शुरू करें। खरीदना एक साथ नहीं होता है, जब बाजार नीचे गिरता है सारा पैसा एक साथ नहीं लगाना, धीरे धीरे एक्यूमुलेट करना होता है। तो जब 200 हमारा SMA के नीचे आ जाए, 52 SMA के नीचे, तब हम समझते हैं 52 SMA वीकली चार्ट लगा के देखना हमने, ये चीज ध्यान रखना, डेली चार्ट लगा के नहीं देखना, वीकली चार्ट, वीकली चार्ट लगा के उसके नीचे आना शुरू हो जाता है, तब हम एक्युमुलेशन करना स्टार्ट कर देते हैं, एक्युमुलेशन करना स्टार्ट कर देते हैं। और एक बड़ी रैली, जैसे हम एक रैली को तो हम समझते हैं कि रैली क्या होती है, देखो यहाँ पे से ये एक रैली हमें सामने दिख रहा है चार्ट में कि एक अच्छी रैली हमें देखने के लिए मिल रही है। अब इसमें बहुत सारे लोग कहते हैं सर हम एग्जिट कैसे लें, कि सर हम एग्जिट कैसे लें, तो देखो एग्जिट का भी फॉर्मूला है, मैं आपको बताता हूँ। जैसे सपोज मैं आपसे कह रहा हूँ कि भाई हमने एक्युमुलेशन करना स्टार्ट करा, यहाँ बाजार नीचे गिरा और हमने एक्युमुलेशन करना स्टार्ट कर दिया, यहाँ यहाँ हम एक्युमुलेट कर रहे हैं, सही है, हम शेयर्स खरीदते जा रहे हैं, क्यों बाजार नीचे डाउन ट्रेंड में है, डाउन ट्रेंड में ही खरीदा जाएगा, जो माल खरीदा जाता है ना, जो इन्वेस्टर लोग खरीदते हैं वो डाउन ट्रेंड में ही खरीदते हैं। फिर ये जो रैली हमें दिख रही है, ये रैली होने के बाद हमें एग्जिट कैसे लेना है, देखो कैसे लेना होता है एग्जिट, ये चीज समझो। सपोज हमारा जो रिटर्न बन रहा है, अब हमने जो भी स्टॉक्स बाय करे, जो भी पोर्टफोलियो बनाया, हमारा जो पोर्टफोलियो हमें रिटर्न दे रहा है उतना तो हम निकाल ही लें। कैसे, जैसे सपोज मैंने सौ रुपए लगाए, अब ये सौ रुपए मेरे को पच्चीस परसेंट रिटर्न बना के दे रहे हैं। कितना? पच्चीस परसेंट रिटर्न बना के दे रहे हैं। पच्चीस परसेंट मतलब मेरे सौ रुपए का एक सौ पच्चीस रुपए हो गया। तो मेरा काम क्या है कि मुझे पच्चीस रुपए तो निकाल लेने हैं बाजार से, मुझे बाजार से पच्चीस रुपए निकाल लेने हैं, सौ रुपए जो मेरे हैं वो डले रहने दो, पच्चीस रुपए मुझे निकाल लेने हैं। ये पच्चीस रुपए जो मैं निकालूँगा, इसका यूटिलाइजेशन कब होता है? जब बाजार नीचे गिरता है तब, तब हमारा यूटिलाइजेशन होता है कि भाई बाजार नीचे गिर रहा है तो ये जो पच्चीस रुपए मैं फिर डाल दूँगा। सपोज मैंने, आप ये समझो, मैंने एक सौ पच-, सौ रुपए यहाँ पर सौ रुपए लगे, एक सौ पच्चीस रुपए मेरे बन गए, परसेंटेज टर्म में समझना उसे। तो अब मैं पूरा तो निकालूँगा नहीं क्योंकि मुझे पता नहीं कि रैली और कितनी ऊपर जा सकती है यहाँ से। तो अगर मेरे को ऐसा लग रहा है एक अच्छी रैली बन गई है तो मैं कम से कम अपने प्रॉफिट का जो पच्चीस रुपया है वो तो निकाल लूं।
फिर ये पच्चीस रुपए मैं नीचे गिरने के बाद फिर डाल दूंगा। नीचे गिरने पे कब डालना है कि हमें कब पता चलेगा कि भाई मैं पच्चीस रुपए कब डालूं, तो हमने इसका यूज लेना है। एस एम ए जो लिया है हमने फिफ्टी टू एस एम ए जो लिया है, इसका हमने यूज लेना होता है कि हम फिफ्टी टू एस एम ए का यूज लेके समझ सकते हैं कि हाँ अब मेरे को यहां से डालना स्टार्ट करना है। अब देखो यहां भी पैंतीस परसेंट का करेक्शन देखने के लिए मिला, फिर एक अच्छी रैली, ये नया हाई यहां निकाला था देखो 2005 में, दिसंबर 2004 में फिर नया हाई बनाया बाजार ने। और नया हाई बनाने के बाद देखो आप ऐसे में देखो, ऐसे में, ऐसे में कहाँ गया है, यहां निकाला हाई और उसके बाद फिर कहाँ गया बाजार, थर्टी सेवन हंड्रेड। आठ सौ वाला जो निफ्टी हमारा 98 में 800 चलता था वो थर्टी सेवन हंड्रेड हो गया। तो यहां से यहां का आप रिटर्न काउंट करना कितना रिटर्न होता है, यहां से यहां का रिटर्न कि हमने जो बाजार थर्टीन हंड्रेड पे देखा वो थर्टीन हंड्रेड का हो गया थर्टी सेवन हंड्रेड, तो करीब तीन गुना के आसपास हमारा हो गया, तेरह सौ का तीन गुना के आसपास, बिल्कुल एक्यूरेट तीन गुना नहीं हुआ लेकिन उसके आसपास तो हमारा हो गया, सही है। तो अब हमें दिख रहा है कि भाई एक अच्छा पैसा बन गया है बाजार में, अच्छा मूवमेंट बन गया है, तो एग्जिट लेना चाहिए। हम यहाँ पर जो भी हमने लगाया होगा उसका जितना हमें प्रॉफिट हो रहा है उतना निकाल लेंगे, फिर दोबारा जो इन्वेस्टमेंट करेंगे वो यहाँ करेंगे जब ये एस एम ए को टच कर लेगा। हमारे जब एस एम ए को टच कर लेगा फिफ्टी टू एस एम ए को, ये देखो मैं थोड़ा साइज इसका बड़ा कर देता हूँ और इसे यहाँ से हटा देता हूँ, सही है। यहाँ देखो यहाँ पे हम एग्जिट ले लेंगे, ऊपर गया हम एग्जिट लेते रहे, थोड़ा थोड़ा एग्जिट लेंगे अपना, जितना हमारा प्रॉफिट हो रहा है उतना निकाल लेंगे। फिर दोबारा जब एस एम ए को टच करने के लिए दोबारा नीचे आएगा, देखो यहाँ पे भी इकतीस परसेंट का करेक्शन है, ये हाई से जो करेक्शन बना था थर्टी वन परसेंट का करेक्शन बना था टू थाउजेंड सिक्स में, टू थाउजेंड सिक्स में करेक्शन, अच्छा करेक्शन हमें देखने के लिए मिला, सही है। फिर बाजार ने मूवमेंट लिया और ये हमारा हाई था लास्ट टाइम टू थाउजेंड सिक्स का हाई, इस हाई को यहाँ निकाला, हाई निकालने के बाद ऊपर गया, फिर एस एम ए को टच करा, देखो बार बार एस एम ए को टच कर रहा है, एस एम ए को टच कर रहा है तो मतलब हमने वहां पर डालना है कुछ ना कुछ, ये चीज ध्यान रखो, हमने कुछ ना कुछ डालना है कि भाई हमारे पास सौ रुपए तो सौ रुपए डालने हैं, बीस रुपए तो बीस रुपए डालने हैं, जो भी है हम यहाँ पर डाल सकते हैं।
विनय सर, मैं एक छोटी सी चीज यहाँ पे ऐड करना चाहूंगा, थोड़ा सा पीछे जाएंगे।
हम्म।
देखिए सितंबर अक्टूबर 2005 के आसपास जो ये रैली हुई, फिर उसने टॉप लगाया 3780 के पास।
पीछे। हम्म।
तो आप लोगों को ये समझना है कि 3780 जब रहेगा, ये जरूरी नहीं है कि तब आपका पोर्टफोलियो 125 टका हो। अगर आपने स्मॉल कैप में डाला होगा तो हो सकता है कि जब इसने ये हाई निकाला था ना, 2600 का हाई, हो सकता है तभी आपके पास 25 टका हो, तो आप वहां 25 टका निकालिए।
हम्म।
फिर आपका हो सकता है 100 रुपए फिर 25 टका बनेगा, आप 25 टका और निकालिए। फिर आपका हो सकता है 25 टका और निकले तो आप वो भी निकालिए। और जैसे ही वो गिरे वापस ऐसे में पे गिरे, हो सकता है आपने 100 रुपए लगाए थे और आपने दो ढाई साल के इंटरवल के अंदर 75 रुपए निकाल लिए। अब आपका मार्केट में कितना है, 25 रुपए, जिसमें से 75 रुपए तो आपके अकाउंट में पड़े हुए हैं। और ये आप नॉर्मल एफडी में, आरडी में डाल के रखिए, जो आप बिना चार्जेस के भी निकाल सकें। क्यों? क्योंकि आप मार्केट में अपॉर्चुनिटी का वेट कर रहे हैं, क्योंकि वो जिस दिन अपॉर्चुनिटी आएगी आपको पैसे डालने हैं बैंक से निकाल कर, ठीक है। तो जैसे ही फॉल आएगा, अब आपके पास कितने हैं, पचहत्तर रुपए आपके हैं, और वो पच्चीस रुपए जो आपके अभी शायद पचास साठ रुपए होंगे, वो अभी गिर के वापस पैंतीस रुपए या चालीस रुपए होंगे।
हम्म।
अब आपको पचहत्तर रुपए और डालने हैं, है ना। तो अभी आपके पास क्या है, मार्केट का पचहत्तर रुपए है, प्लस आपका जो सौ रुपए है वो ऑलरेडी एक सौ, एक सौ बारह या एक सौ तेरह शायद चल रहा हो, क्योंकि आपने तो सौ से एक सौ पच्चीस गया पच्चीस निकाल दिए, फिर सौ से एक सौ पच्चीस गया फिर पच्चीस निकाल दिए, फिर सौ से एक सौ पच्चीस गया आपने पच्चीस निकाल दिए, है ना।
हम्म।
ये जो बड़ा रैली है वो एक या दो बार काम कर जाएगा, तीन बार काम कर जाएगा, तब तक आपको अपने पैसे साइड में रखने हैं। आप मान लीजिए दो या ढाई साल के अंदर अगर आप चालीस, पैंतालीस या पचास टका रिटर्न निकाल चुके हो, आप एवरेज म्यूचुअल फंड से भी अच्छा परफॉर्म कर रहे हो, राइट विनय सर?
हम्म।
कोई भी एवरेज म्यूचुअल फंड से।
देखो ये ये जो ये जो रैली थी ना, इस रैली में दस दस पंद्रह पंद्रह गुना पैसा हुआ है सबका। ये जो रैली हुई थी ना 2004 से 6 तक, में पैसा दस दस पंद्रह पंद्रह गुना हुआ है।
सॉरी, करेक्ट,
मतलब आपने कुछ भी खरीदा वो पैसा दे रहा था उस समय, ऐसा सिनेरियो था।
करेक्ट, जैसे 2020।
हाँ, फिर यहाँ देखो, फिर ये नीचे हम देख रहे हैं कि ऊपर गया, आप एग्जिट कर रहे हो, एसएमए पे टच दिख रहा है फिर ले लो, यहाँ एसएमए पे टच दिख रहा है, देखो यहाँ पर आप देखोगे तो ये हमें दिख रहा है ये एसएमए पे टच, तो यहाँ कुछ ना कुछ खरीदना है, बस ये चीज ध्यान रखनी है। मतलब जो हम प्रॉफिट बुक कर रहे हैं उसी में नीचे में फिर ले लेना। हमने सपोज रिलायंस बेचा, हमने दो सौ रुपए में रिलायंस बेचा, तो दो सौ वाला रिलायंस हमें डेढ़ सौ रुपए में मिल रहा है तो फिर ले लो उसे। ऐसा नहीं है कि दो सौ में बेच के एक सौ नब्बे में ले लिया, वैसा नहीं करना है, अच्छे रेट पर लेना है। फिर यहाँ देखो ये भी एक बड़ा हमें बुल रन देखने के लिए मिला था, कब? 2006 में नीचे गिरा था बाजार, जून में, मई में। फिर उसके बाद हमें जनवरी, जनवरी 2008 तक बाजार अपसाइड देखने के लिए मिला था, जनवरी 2008 तक। और फिर ये जो फॉल हुआ था ये बहुत बड़ा फॉल था, 65% का फॉल था। ये जो फॉल था लेहमन ब्रदर्स का कोलैप्सन, उसकी वजह से यहाँ पर फॉल आया था 2008 में। 61, 6200 के आसपास निफ्टी चलता था, वो आ गया था 2500, 2300 तक आ गया था निफ्टी उस समय। अक्टूबर के महीने में, अक्टूबर 2008 में ही 35% का करेक्शन हुआ था बाजार में, केवल एक ही महीने में। जनवरी से गिरना शुरू हुआ था, धीरे धीरे गिरते गिरते पूरा 65% का करेक्शन बाजार ने लिया था। तो 6100 निफ्टी चलता था, वो आ गया था हमारा कहाँ, 2300 में। कितना टाइम लिया इसने नीचे आने में? 10 महीने 11 महीने के आसपास लिया। जनवरी से करेक्शन हुआ अक्टूबर नवंबर तक, उसके बाद फिर थोड़ा सा एक रेंज बाउंड रहा बाजार हमारा मार्च 2019 तक। फिर मई में इलेक्शन आए, तो इलेक्शन के बाद फिर देखो ये कितनी बड़ी बड़ी कैंडल हमें देखने के लिए मिली है ये मई में। सही है, ये यूपीए गवर्नमेंट आई थी उस समय, कांग्रेस, उस समय बाजार तेज भागा था।
सही है, ये अच्छा खासा मूवमेंट हमें देखने के लिए मिला था यहाँ। ये देखो, ये इलेक्शन के बाद की रैली है, ये जो रैली दिख रही है आपको, ये ये इलेक्शन के बाद की, ये जो कैंडल है ये रिजल्ट का डिक्लेरेशन का कैंडल है, अठारह मई 2009। और उसके बाद से देखो बाजार ने एक अच्छी रैली दिखाई हमें, अच्छा मूवमेंट देखने के लिए मिला। फिर ये जो हाई था, ये हाई कब निकाला बाजार, देखो ये हाई टच करने के लिए यहाँ पर दोबारा आया, जिसे हम बोलते हैं ना रेजिस्टेंस लेवल पर टच करने के लिए दोबारा बाजार आया। यहाँ से गिरा था नीचे 61 से 2300, 21 से 61 आया, फिर इसने फॉल दिया कहाँ तक, 27% का करेक्शन। कौन से में, 2010, नवंबर 2010 से शुरू हुआ था करेक्शन। तो ये आपको क्या मंथ नोट कर लेने कि भाई कितना बड़ा करेक्शन चलता है। देखो मेरे हिसाब से अगर हम देखें Bull Run जो रहता है वो 12 से 18 महीना 24 महीना इतना एक मूवमेंट लेता है, उसके बाद फिर एक करेक्शन बनता है, फिर एक मूवमेंट बनता है, फिर करेक्शन बनता है। करेक्शन 2 महीने 3 महीने का भी हो सकता है, 10 महीने का भी हो सकता है, कभी-कभी साल साल का भी मूवमेंट हमने देखा है करेक्शन, एक एक साल का करेक्शन भी बनता है। लेकिन उस एक एक साल के करेक्शन के लिए ग्लोबल भी खराब होना चाहिए, तभी हमारा बाजार हम समझते हैं कि खराब होगा। सही है। तो यहाँ देखो ये फिर हमने एक करेक्शन यहाँ देखने के लिए मिला 27% का करेक्शन हमें, कब, 2011 में। तो ये दिसंबर 2011 तक बाजार, ये जन नवंबर 2010 से गिरा दिसंबर तक, पूरे एक साल बाजार हमें करेक्शन मोड में दिखा। लेकिन अब यहाँ हमने सपोज हम बेचते आ रहे हैं, यहाँ हम खरीदना कहाँ, बिल्कुल यहाँ तो हमें मिलेगा नहीं कि हम सारा पैसा यहाँ डालेंगे, हमने तो यहाँ से स्टार्ट करना शुरू कर देना है कि हमें दिख रहा है कि हमारे एसएमए के नीचे आ गया है, उसके बाद से स्टार्टिंग कर देना है कि भाई चलो हमारा इन्वेस्टमेंट धीरे धीरे स्टार्ट हो जाए। सही है। आप अगर देखोगे तो यहाँ से 5300 से 5800 यहाँ भी निफ्टी गया है, और ये परसेंटेज टर्म में देखोगे तो अच्छा परसेंट है, फिर नीचे गिरा फिर ऊपर गया। सही है। फिर यहाँ देखो बाजार, फिर एक करेक्शन हमें मिला था कब, 2013 में, कितना करेक्शन, 17-18% का, 15% 17% के आसपास करेक्शन हमें 2013 में भी देखने के लिए मिला बाजार। आपको क्या देखना है, केवल ये देखो एसएमए के नीचे जा रहा है तो उसके बाद फिर एक्युमुलेशन शुरू करना है हमने। क्या लगाया हमने, 52 एसएमए, 52 ईएमए भी लगा सकते हो इसे, 52 एसएमए भी लगा सकते हो। फिर उसके बाद जब चल रहा है तो चलने दो, चल रहा है चलने दो, आपका 100 रुपये आपका 150 हो गया, 130 हो गया, 140 हो गया, तो उतना पैसा निकाल लो, जो प्रॉफिट का पैसा वो निकाल दो, चलो बाकी पड़ा रहने दो अपना, सही है, बाकी पड़े रहने दो। सपोज आपने 1 करोड़ रुपए डाल दिया बाजार में, 1 करोड़ का आपका बन गया 1 करोड़ 30 लाख, तो 30 लाख निकाल लो, 1 करोड़ पड़े रहने दो। फिर, फिर आपका उसे 1 करोड़ का फिर से 1 करोड़ 60 लाख, 1 करोड़ 30 लाख हो गया, फिर से 30 लाख निकाल लो, 1 करोड़ रहने दो। तो वो जो 30 लाख आप निकाल रहे हो उसे आपने कब डालना है, उसे डालना है यहाँ पर।
जब ये एसएमए के नीचे आएगा। तो ये देखो यहाँ पे फिर हमने देखी एक तेजी बाजार में 2015 में, फिर करेक्शन बना, अच्छा करेक्शन देखने के लिए मिला हमें बाजार में 2015 में कितना करेक्शन, 25% का करेक्शन। तो 25% जब इंडेक्स करेक्ट करता है तो ये समझो मिड कैप स्मॉल कैप तो करीब 60-60% का करेक्शन दे देते हैं। मतलब अगर 100 रुपए वाला कोई मिड कैप शेयर है, स्मॉल कैप शेयर है, तो वो आपको 30-40 रुपए मिल जाएगा 25% के निफ्टी के करेक्शन में। और लार्ज कैप जो है वो भी 30-30 35-35% करेक्ट हो जाते हैं। जब निफ्टी 25% करेक्ट हो रहा है तो लार्ज कैप भी हमारा 30% 35% हो जाते हैं। कभी-कभी तो ऐसा होता है कि 100 रुपए वाला शेयर 20 रुपए 10 रुपए में मिल रहा है हमें, 80-80% का करेक्शन भी हो जाता है स्मॉल कैप में। तो स्मॉल कैप में हमेशा बहुत बड़ी रैली जब हो जाती है तो स्मॉल कैप से निकल के बैठ जाना चाहिए वहां पर, तो ये बात हमेशा ध्यान रखना। और अगर आपको एक्सपीरियंस कराए तो कमेंट करके भी बताओ, अगर आपने कोई स्मॉल कैप लिया और अच्छी रैली हुई, आप नहीं निकल पाए, फिर उसका भाव आपने डाउन देखा है, तो वो जो स्टॉक्स थे उन्हें कमेंट करके बताओ कौन से स्टॉक ऐसे हैं जो आपने बहुत हाई पे लिए, अभी भी नीचे अटके हुए हैं। ऐसे भी बहुत सारे लोगों के स्टॉक्स होंगे स्मॉल कैप पे। फिर देखो हमें रैली देखने के लिए मिल रही है, और हमें रैली जब देखने के लिए मिल रही है तो हमें ये ध्यान रखना है कि यहाँ पर ये देखो, ये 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 एक्युमुलेशन वाली रेंज है हमारी, यहाँ हमने एक्युमुलेट करना है, सही। तो ये चीज हमने ध्यान रखनी है, बुल रन हो या बियर फेस हो, बियर रन हो या फिर बुल रन हो, दोनों में हमने ध्यान यही रखना है। अब ये देखो, ये 2020 में कोरोना के कारण बाजार गिरा था, कितना गिरा, 40% बाजार गिरा। अब जब ये 40% गिरा तो आप ये समझो कौन से भाव आ गए थे, 2014 वाले भाव आ गए थे। और इधर जाओगे, हाँ 2014 के भाव आ गए थे, स्टॉक्स के जो रेट थे वो 2014 वाले आ गए थे, मतलब 6 साल पी-, पीछे पहुंच गए आप। 2020 में जो स्टॉक्स के भाव थे वो 6 साल पुराने भाव आपको मिल रहे थे। तो ऐसे टाइम में तो आपको पता भी 6 साल का जो मेरा जो 6 साल पीछे का जो इन्वेस्टमेंट था आज मैं कर सकता हूं, तो वो ये टाइम रहता प्रॉपर इन्वेस्टमेंट का। तो यहाँ भी अगर हम कुछ डालते थोड़ा बहुत, यहाँ से शुरुआत होती है हमारी, कब ग्यारह हजार एक सौ से बारह हजार के आसपास से गिरना शुरू होता, बारह हजार तीन सौ चार सौ से, और उसके बाद देखो आठ हजार, सात हजार पाँच सौ, सात हजार चार सौ के आसपास बाजार आ गया था। उसके बाद फिर रैली देखो, फिर हमने रैली देखी और मूवमेंट कहाँ तक बना, ये देखो यहाँ तक, अक्टूबर 21 तक। ये अक्टूबर 21 मतलब कितना, कितना टाइम हो गया यहाँ से, अगर हम टाइम निकालते हैं कि मार्च 2020 से के बाद से हमारा मूवमेंट लेना शुरू हुआ था और ये अक्टूबर 2021 तक, कितना हो गया, करीब अठारह महीने के आसपास हो गया, यहाँ से एटीन मंथ्स के आसपास। तो यहाँ से एक अच्छा मूवमेंट हमें एटीन मंथ्स तक बढ़िया मूवमेंट देखने के लिए मिला। फिर बाजार में करेक्शन बना कितना, अठारह परसेंट के आसपास का करेक्शन, जो अभी हाल फिलहाल हमने देखा जून 2022 में, वहां पर भी स्टॉक्स के भाव अच्छे खासे नीचे आ गए थे। ये अठारह परसेंट के करेक्शन में भी स्टॉक्स के भाव अच्छे खासे नीचे आ गए थे। तो यहाँ पर भी अगर किसी ने एक्युमुलेशन करा होगा तो उससे भी एक अच्छा रिटर्न बन रहा होगा, बाजार अच्छा रिटर्न बना रहा होगा। अब ये देखो सामने चार्ट देख के आप ये चीज नोटिस करने की कोशिश करो कि ये जो अभी बाजार है हमारा इक्कीस हजार चार सौ, ये हमारे एसएमए से कितनी दूर है। तो क्या ये इन्वेस्टमेंट का टाइम है? ये भी कमेंट बॉक्स में आप लोग बताओ जल्दी से कि क्या ये आपको लगता है ये इन्वेस्टमेंट का टाइम है, यहां पर हमने इन्वेस्टमेंट करना चाहिए क्या? यहां पर बाजार जब है, ये कितना चला है यहां से, ये देखो यहां से कितना चला है, कितनी मूवमेंट इसने लिया है, इसे भी समझ लो आप। जब ये नीचे आया था, मैं नीचे से यहां तक ले रहा हूं, कितना परसेंट का मूवमेंट हो गया है, चालीस परसेंट। तो चालीस परसेंट का मूवमेंट, लो से चालीस परसेंट, साठ परसेंट का मूवमेंट अगर होता है तो सफिशियंट रहता है मेरे हिसाब से। जब बाजार नीचे गिरता है और उसके बाद जब मूवमेंट लेता है तो चालीस से साठ परसेंट का मूवमेंट अगर बाजार ने ले लिया है तो वहां पर हमने सोचना है कि भाई जो हमें कुछ मिल रहा है प्रॉफिट, क्या हम बुक करना स्टार्ट करें धीरे धीरे। सारा नहीं निकालना होता है, ये बात ध्यान रखो। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, सर पूरा पोर्टफोलियो खाली कर दूं क्या? तो वो चीज ध्यान रखनी कि भाई ऐसा नहीं करना है हमने कि हम पूरा पोर्टफोलियो खाली कर दें। हमने निकालना उतना जितना हमें प्रॉफिट हो रहा है। हमने सौ रुपया डाला, सौ यहां से यहां तक हमारा चालीस रुपए का प्रॉफिट हो गया सपोज, मैं ये समझ रहा हूं, तो हमने चालीस रुपए निकाल लेने, यहां से और ऊपर भी तो जा सकता है, ये किसे पता है? बाजार का बिल्कुल एक्यूरेट कोई नहीं बता सकता कि भाई यहां से और ऊपर नहीं जा सकता, क्या जा सकता है? बाईस हजार भी हो सकता है, तेईस हजार भी हो सकता है, चौबीस हजार भी हो सकता है, बाजार अभी भी हो सकता है, नीचे गिरने के बाद भी हो सकता है, किसी को नहीं पता है। तो हमने काम कैसे करना चाहिए, किस तरह से हम अपने प्रॉफिट को बढ़ा सके, कैसे हम अपने जो हमारा इन्वेस्टमेंट है उसे कैसे ग्रो कर सकें। तो अब ये सौ रुपए का मेरा एक सौ चालीस हो गया तो सही है, नीचे आएगा थोड़ा बीस रुपए नीचे आएगा मैं फिर ले लूंगा। मेरे को लग रहा है कि मेरे एसएमए को टच कर दिया है तो मैं फिर से ले लूंगा, फिर से मैं एंट्री कर लूंगा। तो ये चार्ट को देख के आपको खुद से समझना है, किसी से पूछना नहीं है। चार्ट को देख के खुद से समझना है क्या मेरे को अभी इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्या क्या मुझे यहां पर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए क्या, ये खुद से आपने दिमाग लगाना है, किसी से नहीं पूछना है, ये चीज ध्यान रखनी है। ओके, एक ये चीज ध्यान रखना।
हम्म।
जी, मैं एक चीज और इसमें ऐड करना चाहूंगा, विनय सर प्लीज कमेंट करिएगा इफ अगर आप एग्री करते हैं। देखिए अभी भी अपने को, जैसा विनय सर ने कहा, अभी अपने को पता नहीं है कि चौबीस हजार जाएगा या पच्चीस हजार जाएगा।
हम्म।
अपने को अपने इन्वेस्टमेंट में से पैसा निकाल के साइड कर देना है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप ट्रेडिंग में भी शॉर्ट करना शुरू कर दें कि हाँ मार्केट इतना ऊपर चला गया। इसका मतलब ये है कि अब आपको थोड़ा कॉशियस हो जाना है, क्योंकि जो जो तीन सौ, साढ़े तीन सौ से चले हुए स्टॉक्स थे, आप जून छोड़िए, अभी मैं बात कर रहा हूँ, अभी दो महीने पहले की बात कर रहा हूँ, वो सारे स्टॉक्स भी डबल हो चुके हैं कोई कोई, है ना। तो आपको ये सोचना है कि भाई इतना प्रॉफिट देने के बाद और स्टॉक मेरे को प्रॉफिट देगा, दे सकता है, तो मैं इंट्राडे पे चला जाऊं, नॉर्मल स्विंग ट्रेडिंग करूं जिसमें मेरा एसएल छोटा रहेगा। अब मैं अगर यहाँ पे ट्रेडिंग कर रहा हूँ अट्ठारह हजार का स्टॉप लॉस लेके, तो वो गलत बात है। यहाँ पे अगर मैं ट्रेडिंग कर रहा हूँ सत्रह हजार का स्टॉप लॉस लेके, जो चालीस हजार, चार हजार रुपए मेरे पॉकेट में है, उसको मैं रिस्क पे डाल रहा हूँ, मुझे उसको रिस्क पे नहीं डालना है, राइट। आपको ये समझना है कि जो मेरे, मेरा पॉकेट होगा, अब मेरे पॉकेट से उतना ही रिस्क जाएगा जो अब छोटा मोटा रैली होगा, यहाँ का जो लो होगा इस एरिया का, जैसे अभी देखिए इक्कीस हजार का जो लो है जो लास्ट वीक लगा था, उस लो को आप एसएल मान लीजिए। अगर वो लो निकलता है, इसका मतलब है मार्केट थोड़ा बहुत रिट्रेस करने के लिए रेडी है। आप थोड़े दिन, हो सकता है दो महीने, तीन महीने, छह महीने, जैसा विनय सर ने कहा आपको, हो सकता है कभी-कभी मार्केट शांत हो जाता है दो दो ढाई ढाई साल के लिए, है ना। और अगर आपको निफ्टी पे यकीन नहीं होता कि दो ढाई साल रुकता भी होगा, तो जाके एक बार रिलायंस का देख लीजिए स्टॉक। रिलायंस का स्टॉक मुझे जहां तक याद है 2010-11 के बाद वो बेचारे ने 17-18 के बाद मूवमेंट दिया है, और टोटल छह साल इन्वेस्टर्स को रोका है, राइट विनय सर?
हम्म। छह सात साल,
करेक्ट। तो उसमें करेक्ट, उसी एरिया में वो 1100-1500 का शायद मेरे पास रेंज था, या 800-1100 का कुछ तो रेंज था, और उसी रेंज में वो रह गया।
सात साल वहीं पर रहा था स्टॉक।
एक साल नहीं, दो साल नहीं, तीन साल नहीं, पांच साल नहीं। अगर आप निफ्टी को देख के रिलायंस में ट्रेडिंग करेंगे, सॉरी investing करेंगे, तो कहीं ना कहीं आपका रिटर्न्स ऊपर नीचे हो सकता है। तो आपको पोर्टफोलियो भी वैसे डिजाइन करना कि कुछ लार्ज कैप ले लिए, कुछ स्मॉल कैप ले लिए, कुछ मिड कैप भी ले लिए, वो सारी चीजें आपको बाइफिकेट करनी है। अल्टीमेटली आप वो कर रहे हैं जो एक म्यूचुअल फंड वाला कर रहा है, वरना वो साल के तो एक एक डेढ़ परसेंट आपसे ले लेगा। आप क्या कर रहे हो, अपना वो एक डेढ़ परसेंट बचा रहे हो। अब आपको लगेगा एक डेढ़ परसेंट ज्यादा नहीं है, जब आपका पोर्टफोलियो कम से कम दो करोड़ एक करोड़ का हो जाएगा, आज नहीं होगा साल भर बाद तो होगा, छह साल बाद होगा, पांच साल बाद होगा, जब हो जाएगा तब आपको दिक्कत होगी एक डेढ़ करोड़ के पोर्टफोलियो में एक लाख डेढ़ लाख रुपए देने में, राइट विनय सर?
हम्म।
ठीक है, so that's it from my side, I over it to Vinay sir.
हम्म, तो देखो ध्यान यही रखना है, ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट दोनों अलग-अलग पार्ट है। जैसे डायमंड जी ने बोला कि भाई ये देख के हम मंदी नहीं करना शुरू कर देंगे कि भाई बाजार नीचे गिर जाएगा। ट्रेडिंग तो आप इंट्राडे कर रहे हो, आज आपने करी, आज के आज ही खत्म करना है।
तो वो चीज अलग है, इन्वेस्टमेंट अलग है। मैं इन्वेस्टमेंट की बात कर रहा हूँ कि भाई इन्वेस्टमेंट जो करते हैं हम बुल रन में, तो हमने कब एंट्री कब एग्जिट करना होता है, किस चीज बातों का ध्यान रखना होता है, उसे समझना है। बस हमने ये ध्यान रखना है 52 एस एम ए जो हम लगाते हैं उस, उस पॉइंट पर जब जब बाजार आए, देखो कितनी बार हमें एक अच्छे भाव पर लेने के लिए मिला है बाजार में, अच्छे भाव पर, सही है। तो ये भी थोड़ा सा आया नहीं, आ, उसके आसपास आया था, लेकिन अब आगे कभी आएगा तब हम देखेंगे कि हाँ चलो सही है, हो सकता है बाजार यहाँ जाए फिर ये यहाँ टच हो जाए, तब हम देखेंगे कि हाँ चलो हमने करना है इन्वेस्टमेंट अब, तो वो चीज़ देखेंगे। तो इन्वेस्टमेंट के लिए थोड़ा सा ध्यान रखो, अगर हमें कुछ मिल रहा है प्रॉफिट, बैठो थोड़ा थोड़ा, पूरा नहीं निकालना होता है, ये चीज़ ध्यान रखो, थोड़ा थोड़ा निकालते चलें, या फिर अपने पोर्टफोलियो को हैच कर सकें। तो हैच करना भी आना चाहिए। जैसे भाई मैं तो अपने पोर्टफोलियो को हैच कर लेता हूँ, जब मेरे को लगता है बाजार अच्छा खासा मूवमेंट ले लिया तो हैच कर लिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। तो बहुत सारी चीजें रहती है, ये सब चीजें बुल फेस बियर फेस को समझना है। अब ये सामने चार्ट आपके दिख रहा है और मैंने जो लगा बताया है आपको, उस चीज को समझो। और आपके पास अगर ऐसे स्टॉक्स हैं आपने बिल्कुल ऊपर के बाजार में लिया और बाजार के चलने के बाद भी उनके भाव नहीं आए हैं, तो कमेंट करके बताओ कौन कौन से स्टॉक्स आपने ली, लिए हैं और कौन से स्टॉक ऐसे हैं जो आपके डबल हो गए हैं, कौन से स्टॉक ऐसे हैं जो 50% रिटर्न दे रहे हैं। अपना नाम भी लिखो कि भाई हाँ ये मेरा नाम है सर, मैंने ये स्टॉक लिया था, इतना परसेंट रिटर्न मुझे बना के दे रहा है। तो हमें भी थोड़ा मोटिवेशन मिलेगा, आप लोगों से भी मिलेगा मोटिवेशन कि हाँ आप कुछ कर रहे हो बाजार में, समझ रहे हो कि कैसे इन्वेस्टमेंट करना है, कैसे ट्रेडिंग करनी है। ओके,
चलिए, so with this we conclude this session everyone. I hope आप लोग बहुत कुछ सीख रहे हैं। देखिए, सीखना धीरे धीरे है, ठीक है। जो आप सीख रहे हैं पॉडकास्ट वीडियो एक बार विनय सर ने डायमंड सर ने बना दिया, उसको एक बार देखिए, दो बार देखिए, 1.5x करके दो बार देखिए, क्योंकि विनय सर और मैं जितना स्लोली बोलते हैं हम लोग, आप लोग उसको 1.5x में आप अपना टाइम बचा सकते हैं, ठीक है। तो आपको उस तरीके से देखना है एक बार, फिर कोशिश करनी है। आप एस ट्वेंटी टू, ये जो फिफ्टी टू एस एम ए या फिर ई एम ए है, आप जाके लगाइए रिलायंस में, आप जाके लगाइए एच डी एफ सी में, एल एन टी में। अभी एल एन टी टाइटन बहुत ऊपर है, बहुत ऊपर है, है ना। तो आपको जाके वहां पे देखना है, उसके बाद कंक्लूड करना है कि क्या आपको समझ में आया। नीचे कमेंट बॉक्स में डालिए जो जो स्टॉक कम से कम अभी 15-20% अपने एस एम ए से ऊपर है, रिसर्च करिए, ठीक है, निफ्टी 50 के स्टॉक्स में एटलीस्ट जाके, तब आपको समझ में आएगा कि हो क्या रहा है मार्केट में, ठीक है। So with this we conclude this session. Thank you so much for joining. Take care of yourself and your family. Bye for now.
धन्यवाद, धन्यवाद सबका।